हेलो नमस्कार दोस्तों, प्यारे बच्चों, आप सबों का हार्दिक स्वागत करते हैं आपका प्यारा channel AtoZ study point पर। आज हम क्लास लेके आए हुए हैं, प्रश्नावली 1.1 का अध्ययन करेंगे और ये क्वेश्चन नंबर देख रहे हैं 1 और 2, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन भी देखेंगे। तो आप अपना भी कॉपी कलम खोलें और अपना प्रैक्टिस को जारी रखें। तो यहाँ पर क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर क्वेश्चन लिखा है माइनस चार बटे पाँच को एक ऐसे परिमेय संख्या के रूप में व्यक्त कीजिए जिसका हर निम्नलिखित हो, यानी हर का है तीस हो। तो एक नंबर की हम शुरुआत कर रहे हैं, ए नंबर बना रहे हैं। तो यहाँ पर आप लिखेंगे माइनस चार बटे पाँच और यहाँ क्या लिखेंगे, यहाँ पर बराबर लिखिए और यहाँ पर आप ध्यान से देखिए, बहुत अच्छी तरह से समझाएंगे, आप समझ जाइएगा। तो यहाँ पर आपको क्या लिखना, माइनस फोर बटे यहाँ फाइव है, यहाँ पर फाइव को लिखिए। अब क्या करेंगे, यहाँ पर गुना कीजिए और ऊपर में भी गुना कीजिए। अब हमको क्या करना है, यहाँ माइनस चार बटे पाँच है और हम यहाँ माइनस चार बटे पाँच को लिख दिए, लेकिन आपका सॉल्यूशन क्या है, यहाँ पर तीस है। आपका क्या कर रहा है, हर निम्नलिखित हो तीस है। तो यहाँ पर देखिए पाँच का खोड़ा काउंटिंग को कितना बार पढ़ेंगे जो तीस होगा, तो पाँच का काउंटिंग को छः बार पढ़ेंगे तो तीस होगा। नीचे जैसे छः आया ऊपर भी आप छः को लिख लीजिए। अब यहाँ क्या करेंगे, यहाँ छः और माइनस चार है तो सिक्स और माइनस फोर को आप क्या करेंगे, गुना कर दीजिए। तो गुना करने के बाद कितना होगा, ट्वेंटी फोर होगा और चिन्ह के तब माइनस और प्लस है तो क्या होगा, माइनस हो जाएगा। और यहाँ क्या करेंगे, छः पंचे तीस हो जाएगा। बच्चों आपका आंसर क्या हो गया, माइनस चौबीस बटा तीस हो गया। यही आपका आंसर हो गया। देखिए कितनी अच्छी से आपको समझा दिया, कोई दिक्कत नहीं है। हिसाब देखिए यहाँ माइनस चार बटे पाँच और ए नंबर में कहता है हर तीस है, तो इसको बनाएंगे कैसे, यहाँ लिखिए माइनस चार बटे पाँच बराबर माइनस चार बटे पाँच हो गया और यहाँ तीस है, तो पचका काउंटिंग को हर से ही करना है। कितना बार पढ़ेंगे जो तीस होगा, तो छः बार पढ़ेंगे तो तीस हो गया। इसलिए नीचे में जितना से पढ़ेंगे उत्तर से ऊपर से गुना करना होगा। तो इस तो दोनों को अंक गुना किए तो माइनस चौबीस आपका हुआ और नीचे में छः पंचे तीस हो गया। इस तरह से इसको आंसर को बनाएंगे। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर बी पर। उसी तरह यहाँ पर अब देखिए बी नंबर क्वेश्चन को बना रहे हैं। यह माइनस चार बटे माइनस पैंतालीस आपका है। यहाँ पर आंसर में क्वेश्चन है, देखिए बी नंबर है माइनस पैंतालीस है, तो हम यहाँ क्या किए, माइनस पैंतालीस को लिख लिए। अब क्या करेंगे, भिन्न में लिखेंगे माइनस चार बटे पाँच आपका जो है। अब यहाँ पुनः लिखिए माइनस चार बटा पाँच। अब यहाँ गुना हमको करना है, कितना से गुना करेंगे ये मालूम नहीं है। तो यहाँ देखिए यहाँ पैंतालीस आपका है, तो पचका खोड़ा को कितना बार पढ़ेंगे पैंतालीस होगा, तो नौ बार पढ़ेंगे, नौ पच्चीस पैंतालीस होता है, यहाँ नौ लिखिए। जैसे आप हर को नौ लिखेंगे ऊपर में अंश में भी आपको नौ लिखना होगा। अब ये दोनों अंक को गुना कर दीजिए, नौ चौक कितना हो जाएगा, नौ चौक छत्तीस हो जाएगा और प्लस माइनस या माइनस चिन्ह है या प्लस है तो प्लस माइनस माइनस होता है और ये नौ पच्चीस पैंतालीस लिख दीजिए। बच्चों यही आपका आंसर हो गया, कोई भी दिक्कत नहीं है। इस तरह से बनाने का प्रयास करेंगे। आइए इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर ए और बी कंप्लीट हो गया। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर दो में कि माइनस छत्तीस बटे साठ को एक परिमेय संख्या के रूप में व्यक्त कीजिए जिसका हर पाँच हो। तो इसको भी देखेंगे कैसे बनाएंगे, घबराने की कोई बात नहीं है। ये क्वेश्चन एक नंबर बनाए। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर दो में। तो दो नंबर क्वेश्चन की शुरुआत यहाँ से कर रहे हैं, तो अच्छी तरह से वीडियो के अंत तक बने रहें, ये सीखें, आपको रटवा नहीं रहे, आपको सिखा रहे हैं। तो यहाँ पर क्या कह रहा है कि माइनस छत्तीस बटा साठ, तो यहाँ क्या कह रहा है कि माइनस छत्तीस बटे साठ को एक परिमेय संख्या के रूप में व्यक्त कीजिए जिसका हर पाँच हो। तो यहाँ साठ है और यहाँ पाँच है, तो हमको पाँच लाना है। तो इसको हम क्या करेंगे, इसमें अंश और हर में बारह से भाग दे देंगे। अगर इसको अब हम सॉल्व करेंगे तो बारह या छत्तीस है, तो छत्तीस में बारह से भाग देंगे तो कितना होगा, बारह तिया छत्तीस आपका होगा। और यहाँ माइनस का चिन्ह है तो माइनस का चिन्ह देंगे और बटे क्या लिखेंगे, ये साठ है और बारह है, इसमें भाग देंगे तो कितना होगा, पाँच हो जाएगा। तो आपका आंसर क्या होगा, माइनस तीन बटे पाँच आपका आंसर हो गया। इस तरह से बच्चों आपका देखें क्वेश्चन कहाँ कहाँ कंप्लीट हो गया, ये देख लीजिए। आपका क्वेश्चन नंबर एक और क्वेश्चन नंबर दो की कंप्लीट कर दिए। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन पर। अब तीन नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं कि निम्नलिखित परिमेय संख्याओं के उनके मानक रूप में लिखिए। ये कह रहा है उनके मानक रूप में लिखिए, तो हम कैसे इसको लिखेंगे। आपके पास है माइनस आठ बटे छः, ए नंबर में है, बी नंबर क्वेश्चन है, सी नंबर है और डी नंबर में है। तो सभी को बनाएंगे कैसे, तो यहाँ देखिए माइनस आठ बटे छः है, तो आपको बनाना है माइनस आठ और क्या करेंगे, माइनस आठ और छः का आपको क्या करना है, मौसा निकालना है, महत्तम समावर्तक निकालना है। जब ये छः और आठ का हम मौसा निकालते हैं तो आपके पास दो आता है। दो कैसे आता है देख लीजिए, ये हम आठ को लिखे, यहाँ छः लिखे, तो छः एक छः हो गया और आठ में छः घटाएंगे तो दो हो जाए, और ये छः को फिर यहाँ उतार देते हैं। ये मौसा निकालने का नियम है और ये दो तिया आपका छः हो गया। तो ये जो आया आपका, यही आपका मौसा है जो यहाँ निकाल के हम बता दिए। अब इसको हम कैसे इसको बनाएंगे ये आपको समझना है। तो यहाँ अब लिखिए, तो यहाँ लिखिए अतः माइनस आठ बटे छः बराबर आप क्या लिखेंगे, माइनस आठ भागा आपका मौसा कितना, दो आया तो यहाँ पर दो लिख लीजिए, और यहाँ छः है तो यहाँ भागा आप दो लिखिए। क्यों लिखेंगे, क्योंकि मौसा जितना आता है अंश और हर में उसी से क्या करते हैं, भाग देते हैं। अब इसको भाग देने के बाद कितना होगा, दो चौके आठ हो जाएगा, तो ये आपका माइनस फोर हो गया और दो तिया छः आपका हो गया। यानी आंसर आपका क्या कहता है, माइनस चार बटा तीन, यही आपका आंसर हो गया। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर बी पर। बी में क्या कर रहा है, माइनस बारह और तीस है, तो इसको भी उसी तरह करेंगे। माइनस बारह को देखिए इसको बनाते हैं। अब इसको हल कैसे करेंगे, तो माइनस बारह है और तीस का क्या निकालेंगे, माइनस बारह और तीस का यदि हम मौसो निकालते हैं तो कितना आएगा, तो इसको जब आप मौसो निकालेंगे तो आपका आंसर छः आएगा। आप मौसो निकाल के इसको देख सकते हैं, जैसे यहाँ पर बताए इसी तरह से इसका भी मौसो आप निकाल सकते हैं। तो माइनस बारह और तीस का मौसो कितना हो गया, छः आ गया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर लिखिए, ये बी नंबर को बना रहे हैं। अब यहाँ पर लिखेंगे माइनस बारह बटे तीस बराबर क्या लिखेंगे, ये माइनस बारह है यह माइनस बारह और बटा तीस लिखेंगे और यहाँ हमको भाग देना है, तो भाग किस संख्या से देंगे, तो मौसा जो निकला उसी संख्या से भाग देंगे। तो यहाँ इसको हम भाग दे देंगे, तो भाग देने के बाद आपके पास कितना आएगा, तो छः दूनी बारह आपका हो गया। ये कितना होगा, माइनस दो होगा, क्योंकि यहाँ माइनस है, यहाँ माइनस है, यहाँ प्लस है, प्लस माइनस माइनस होता है, तो छः दूनी आपका बारह हो गया और ये छः पंचे आपका तीस हो गया। तो बच्चों ध्यान रहे, आपका ये आंसर क्या हो गया, माइनस दो बटे पाँच इसका आंसर हो गया। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सी पर। सी नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, सोलह बटे माइनस चौबीस का मानक रूप में व्यक्त करना है। तो यहाँ क्या करेंगे, सोलह और चौबीस है, तो आप वही बता दिए कि सोलह और किसका, सोलह और चौबीस का मौसम ज्ञात करें। तो चौबीस और सोलह का मौसम आप निकालने के लिए सीख गए होंगे। तो इसका सोलह और चौबीस का मौसम कितना हो गया आपका, आठ हो गया। अब यहाँ आगे बनाएंगे तो यहाँ पर आप लिख लीजिए सोलह बटा चौबीस, यानी माइनस है तो माइनस देना होगा, बराबर यहाँ पर लिखिए सोलह बटा माइनस चौबीस और भाग दीजिए, अंश और हर में भाग देंगे और ये संख्या आपका आठ है मौसा, तो अंश और हर में आठ से इसको क्या करेंगे, भाग देंगे। तो आठ दूनी कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा, ये आठ थी आपका चौबीस हो जाएगा, तो माइनस तीन आपका हो गया। यानी इसका आंसर क्या होगा, नीचे माइनस नहीं रहता है तो इसका आंसर होगा माइनस दो बटा तीन, इसका सही आंसर होगा। इस तरह से बच्चों आप लिखने का प्रयास करेंगे। तो इसी तरह से आंसर को आप फाइंड आउट करेंगे। ये सभी एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। आइए चलते हैं अब क्वेश्चन नंबर डी में। डी नंबर क्वेश्चन की अगर बात कर रहे हैं तो डी नंबर क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है, ध्यान से इसको देखें। आपके पास भी बुक अवेलेबल है, आप खोल के उसे बनाने का प्रयास करेंगे। तो यहाँ इसको बनाएंगे माइनस अट्ठाईस और माइनस पैंतीस है, तो ये क्या आपका होगा, कैसे बनाएंगे, तो यहाँ वही नियम का अपनाइए, अट्ठाईस और पैंतीस का क्या करेंगे, मौसो ले लीजिए, महत्तम समावर्तक ले लीजिए। तो अट्ठाईस और पैंतीस का मौसो निकालेंगे तो कितना होगा, सात आपका होगा। निकाल के इसको देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगर मौसो निकालने में परेशानी है तो अभी आप कमेंट करें। अब इसको सॉल्व कैसे करेंगे, आपका ये आपका आ गया मौसो सात हो गया अट्ठाईस और पैंतीस का। तो आइए इसको सॉल्यूशन के साथ आप आगे बढ़ते हैं, उसको ध्यान से समझिए। ये समझिएगा नहीं तो आप इसको बनाने में काफ़ी कठिनाई होगी। तो यहाँ पर लिखिए माइनस अट्ठाईस बटे माइनस पैंतीस लिखेंगे, पुनः यहाँ लिखेंगे माइनस अट्ठाईस बटे माइनस पैंतीस। अब यहाँ क्या करेंगे, अंश और हर में हम भाग लगाएंगे किस संख्या से, सेवन से लगाएंगे। तो यहाँ इसको सेवन को लिख लीजिए, कितना हो गया, सात चौक अट्ठाईस हो गया, सात पच्चीस कितना हो गया, पैंतीस हो गया। तो ये आपका क्या है, माइनस माइनस आपका ये खत्म हो गया। तो ये कितना आया, चार बटे पाँच, इसका सॉल्यूशन आपका आंसर आ गया। इस तरह से आप देखिए क्वेश्चन नंबर तीन को हम कंप्लीट किए, A B C D complete कर दिए। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पर। तो चार नंबर क्वेश्चन को हम लिख लिए हैं, कौन सी संख्या बड़ी है, ये कहता है दो बटे तीन बड़ा है या पाँच बटे दो बड़ा है। ये तो हम नहीं कह सकते, कभी कहेंगे ये बड़ा है, हो सकता है ये बड़ा है, लेकिन आपको जांच करना है कि आखिर बड़ा में कौन है। चाहिए इसको सॉल्यूशन के साथ शुरू करते हैं। तो यहाँ आपको क्या करना है, नीचे में इसको कहते हैं हर, इसको कहते हैं हर, ऊपर में अंश, ये आपका अंश हो गया। तो हम हर का क्या करते हैं, लघुत्तम निकाल लेते हैं। तो यहाँ क्या करेंगे, दो और तीन का, यानी ये दो और तीन का क्या करेंगे हम लोग, लघुत्तम निकालेंगे। दोनों का यदि लघुत्तम हम निकालते हैं तो कितना होता है आपका, छः होता है। इस चीज़ को आप जान रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब यहाँ क्या करेंगे, अतः लिख लीजिए, अतः यहाँ इसको आप साबित करेंगे, यहाँ लिखेंगे दो बटा तीन और उसके बाद अब आगे बढ़ेंगे प्रोसेस से, तो दो बटा तीन लिखेंगे, गुना ऊपर नीचे लिखेंगे, कितना से, यहाँ आपका छः आ गया, तो तीन को कितना बार पढ़ेंगे जो छः होगा, तो दो बार पढ़ेंगे। नीचे में यदि दो आया तो ऊपर में भी लिखिए दो अंश में, तो दो दूनी कितना हो गया, दो दूनी चार हो गया, तीन दूनी छः हो गया। अब इसको बराबर करेंगे, इसको तो हम देख लिए चार बटे छः आ गया। अब इसको हमको देखना है पाँच बटा दो को, तो पाँच बटे दो में वही स्थिति को लगाएंगे। यहाँ पर लिख लीजिए पाँच बटा दो, ऊपर नीचे गुना को लिख लीजिए। अब दो को कितना बार पढ़ेंगे जो आपका छः होगा, दो को कितना बार पढ़ेंगे जो छः होगा, तो तीन बार में होगा। और यहाँ यदि तीन है तो यहाँ भी ऊपर में तीन लिख लीजिए, ये क्या हो गया, पाँच तिया पंद्रह हो गया, और ये आपका तीन दूनी छः हो गया। देखिए आपका छः अंश को नहीं, हम हर को बराबर किए तो छः और ये छः दोनों बराबर हो गया। अब इसमें से आपको देखना है कि कौन सी अंश बड़ी है। ये देखिए आपका पंद्रह बड़ा है या चार बड़ा है, इसी में आपको सोचते हुए चलना है। तो आप देख लिए ये पंद्रह आपका बड़ा है, तो आपका भिन्न कौन सा बड़ा है, पाँच बटा दो भिन्न आपका बड़ा है। तो यहाँ पर लिखेंगे, अतः यहाँ पर लिख लीजिए, अतः चार और ये बड़ा है किससे, पंद्रह से, तो ये क्या है, चार से बड़ा पंद्रह है, तो ये आपका इधर बड़ा चिन्ह होता है, ये इधर आपका छोटा चिन्ह होता है। इस तरह से देखकर हम साबित कर सकते हैं क्या हो गया आपका, दो बटा तीन, दो बटा तीन बड़ा है पाँच बटा दो से, यही आपका आंसर कह रहा था, पाँच बटा दो यानी संख्या ये बड़ी है। इसी तरह से बनाने का प्रयास करेंगे। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पर। अब यहाँ देख रहे हैं आपके पास है एक बटा दो और जीरो है, ये संख्या कौन सी बड़ी है, तो आप देख रहे हैं जीरो संख्या जो है वो आपका छोटा होता है, तो इसका आंसर क्या होगा, एक बटे दो आपका बड़ा है, तो ये आपका ग्रेटर देन इस तरह होगा। अब सी नंबर की बात करते हैं, इसमें कोई झंझट नहीं है, यहाँ जीरो है तो माइनस दो बटे पाँच और ये जीरो है, तो बड़ी संख्या क्या है, ये आपका माइनस है, तो ये माइनस जो संख्या आपका है वो आपका छोटा होता है और जीरो आपका संख्या जो है बड़ा है। इस तरह इसको चिन्ह को लगाएंगे, इसमें कोई झंझट नहीं है। अब यहाँ देखते हैं डी नंबर माइनस चार बटे सात है और ये चार बटे सात है, तो यहाँ माइनस जो संख्या में रहे वो संख्या क्या होता है आपका छोटी संख्या होती है, और जिसमें माइनस नहीं रहे वो संख्या आपका बड़ी होती है। तो चिन्ह इसको इस तरह से इसको दे देंगे, इसी तरह से इसको बनाना है, कोई झंझट इसमें नहीं था। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं आपके पास है फोर्थ नंबर क्वेश्चन को, फाइव नंबर क्वेश्चन है कि संकेतों में बड़ा छोटा और बराबर में से चुनकर रिक्त स्थानों को भरिए। आपके पास इस तरह से हिसाब दिखाई दे रहा है, आप अपना बुक में खोल के देखें तो इसको बनाएंगे कैसे। तो ये माइनस तीन बटे सात है, ये खाली जगह है और दो बटा तीन है, तो यहाँ पर ये एक दो तीन चिन्ह है, ये तीनों चिन्ह में से एक चिन्ह को इसमें भरना है। इसको कैसे बनाएंगे अच्छी तरह से देखिए और सीखिए। तो यहाँ आपका तीन बटे सात है, इसको सॉल्यूशन करते हैं तो तीन बटे सात है और यहाँ आपका कितना है, दो बटा तीन है। यहाँ पर हम दो बटा तीन को लिख लिए। अब यहाँ माइनस तीन बटे सात है तो माइनस तीन बटे सात है ऐसे लिखिए, और दो बटा तीन है तो यहाँ पर इस तरह से लिखिए। अब यहाँ देखिए, यहाँ सात है और यहाँ तीन है, तो सात को नीचे से गुना कर दीजिए और तीन को ऊपर में से गुना कर दीजिए। अब ये तीन नीचे से किए तो ऊपर भी इसको तीन कर दीजिए, नीचे में सात है ऊपर में भी आप सात को गुना कर दीजिए, तो क्या हो जाएगा आपका, ये अंश है तो हर आपका बराबर हो जाएगा, तीन तिया नौ होगा और प्लस माइनस माइनस हो जाएगा और सत्या इक्कीस हो जाएगा। यहाँ पर देखिए सात दूनी चौदह आपका हो गया और यहाँ कितना हो गया, सत्या इक्कीस हो गया। ये देखिए इक्कीस और इक्कीस आपका क्या हो गया, ये बराबर हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ बात करते हैं, ये माइनस नौ है तो माइनस नौ यदि आपका है और यहाँ आपका चौदह है तो बड़ी संख्या क्या है आपका, ये चौदह बटे इक्कीस बड़ी संख्या है, तो दो बटा तीन आपका क्या हो गया, बड़ी संख्या है। तो चिन्हा किधर से लगाएंगे, इस तरह से चिन्हा लगाएंगे, ये आपका कंप्लीट हो गया है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर बी नंबर पर। बी नंबर क्वेश्चन की अगर बात करते हैं, इसमें क्या दिया है कि बी नंबर क्वेश्चन को आप किताब में देख रहे हैं, आपका लिखा है माइनस दो बटा तीन और है खाली जगह आपका है और यहाँ पर आपका है पाँच बटे माइनस आठ। अब यहाँ देखिए नीचे में माइनस आ गया, ये अब झंझट खड़ा करेगा, आखिर इसको हम कैसे बनाएंगे। लेकिन घबराने की कोई बात नहीं है, आप अपना प्रैक्टिस को जारी रखिए और हम किस तरह से बनाएंगे इसको सीखिए। अब शुरुआत कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर बी पर। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, माइनस दो बटे तीन लिख लीजिए। अभी नीचे में क्या लिखेंगे, मैं पाँच बटे माइनस आठ है, तो इसको कैसे बनाएंगे, तो माइनस दो बटा तीन है और यहाँ भी लिख लीजिए पाँच बटा माइनस आठ है, तो ऊपर नीचे में दोनों में हम लोग क्या करेंगे, गुना कर देंगे। इस तरह से आप सीखिए, घबराने की बात नहीं है, ध्यान से देखिए इसको। अब यहाँ आठ है तो इसको यहाँ कर देंगे आठ और ऊपर में भी हम कर देंगे आठ। यहाँ नीचे हर में आपका तीन है तो नीचे में भी हम कर देंगे तीन। अब इसको ऊपर नीचे करने से हमका क्या अर्थ हुआ, इसको देखिए। आठ दूनी कितना होगा, आठ दूनी आपका सोलह होगा, प्लस माइनस माइनस हो गया, बटे आठ तिया कितना हो गया चौबीस, ये आपका कितना होगा पाँच तिया पंद्रह हो जाएगा और यहाँ कितना होगा आठ तिया चौबीस। ये देखिए यहाँ भी आपका चौबीस हो गया, यहाँ भी चौबीस हो गया, ये दोनों संख्या आपका क्या हो गया, हर आपका बराबर हो गया। अब यहाँ माइनस सोलह है और यहाँ पंद्रह है, तो आप बता सकते हैं कि सही आंसर क्या होगा। जो माइनस होता है वो आपका छोटी संख्या होता है, जो माइनस नहीं होता वो आपका बड़ी संख्या होता है। तो यहाँ बात करते हैं कि अब यहाँ माइनस था तो ये माइनस जो था आपका वो कट गया, तो सही आंसर आपका क्या होगा, पाँच बटे माइनस आठ हो गया। तो आंसर आपका ये रहेगा, ये आपका छोटी संख्या है, ये आपकी बड़ी संख्या हो गया। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर कौन सा होगा, सी नंबर।
सी नंबर क्वेश्चन को देख रहे हैं, ये जीरो है, ये खाली जगह है और माइनस पाँच बटे छः है। तो बड़ी संख्या कौन सा है ये कहा रहा है। तो ये देखिए आपका ये जीरो आपका क्या है, बड़ी संख्या है, ये माइनस संख्या जो होता है वो छोटी संख्या है। तो इस तरह इसको चिन्ह देंगे। अब ये देख रहे हैं आपके पास माइनस दो बटा माइनस तीन है, ये जीरो है, तो बड़ी संख्या क्या है, तो बड़ी संख्या आपका जीरो है, ये आपकी छोटी संख्या है। तो इस तरह से इसको चिन्ह देंगे। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पर। अब यहाँ पर देख रहे हैं ई नंबर क्वेश्चन माइनस दो बटे ग्यारह है और माइनस तीन बटे बाईस है। तो ये हम बड़ी संख्या कैसे इसको ज्ञात करेंगे, ये तो काफ़ी झमेला कर रहा है, लेकिन यहाँ पर हम देखेंगे यहाँ ग्यारह है और यहाँ बाईस है। चलिए इसी को हम बराबर करते हैं। तो यहाँ पर आप लिखिए माइनस दो बटे ग्यारह, माइनस दो बटे ग्यारह लिखिए। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर दो है तो यहाँ पर लिखिए दो, यानी माइनस दो आप लिखिए, और यहाँ पर क्या लिखेंगे ग्यारह है तो ये ग्यारह लिखिए। तो यहाँ आपका बाईस है तो ग्यारह को कितना बार गुना करेंगे जो बाईस होगा, तो आपका दो बार में होगा, तो ग्यारह दूना बाईस होगा। तो नीचे में दो लिखे, ऊपर भी इसको दो लिखिए। यहाँ क्या करेंगे, दो दूनी चार और बटे कितना होगा ग्यारह दूनी बाईस, ये प्लस माइनस माइनस हो गया। तो यहाँ पर क्या लिखना है आपको ध्यान रहे, यहाँ आपका माइनस फोर बटे बाईस रहेगा। अब यहाँ देखिए माइनस फोर बटा बाईस है और यहाँ आपका क्या है माइनस तीन बटे बाईस है। तो अब आप बता सकते हैं कि बड़ी संख्या कौन सी है। तो आप देख रहे हैं बड़ी संख्या यहाँ पर, तो आपका माइनस तीन बटे बाईस संख्या बड़ी होगा। इस चिन्ह को लगाएंगे तो यहाँ पर आपका चिन्ह इस तरह से रहेगा। अब देख रहे हैं एफ नंबर क्वेश्चन में एक बटे माइनस तीन है और माइनस एक बटे चार है, यहाँ खाली जगह है। अब इसमें से भरना है कि यहाँ बराबर चिन्ह देंगे कि बड़ा छोटा चिन्ह देंगे। तो यहाँ देखिए लिखे माइनस सॉरी एक बटे माइनस तीन बराबर, इसको उसी तरह से जैसे बनाए उसे लिखेंगे, अंश बटे हर जो लिखना था वो लिख दिए। अब गुना करेंगे और ये माइनस एक बटे चार है, ये दो आपका आपका परिमेय संख्या है। तो यहाँ माइनस तीन है तो इसको हम चार से गुना करेंगे और ये माइनस तीन है इसको हम माइनस तीन से इसको गुना करेंगे तो ये संख्या क्या होगा मेरा बराबर हो जाएगा। आइए इसको देखते हैं, चार एका कितना हो गया चार हो गया और चार तिया कितना आपका बारह हो गया, ये तीन एका आपका कितना हो गया तीन हो गया, ये आपका चार तिया बारह हो गया। अब आपको समझने की बात है कि आप चिन्ह हम कहाँ कहाँ किस तरह से इसको यूज करेंगे। तो यहाँ देख रहे हैं आपका चिन्ह यहाँ माइनस रहेगा, यहाँ भी माइनस रहेगा, ये चिन्ह आपका कट जाएगा। तो यानी बड़ी संख्या कौन सा हुआ, एक बटे माइनस तीन है या माइनस एक बटे चार बड़ी संख्या है, तो आपका माइनस एक बटे चार आपका बड़ी संख्या है। इस तरह से इसको बना दिए। इस तरह से बच्चों आप देखिए क्वेश्चन नंबर पाँच तक आज का क्लास लिए। ये क्लास कैसा रहा आप कमेंट अवश्य करेंगे और नेक्स्ट क्लास में लेके आएंगे question number six seven eight nine tenth eleven twelfth. Thank you for watching my video. Please like share and comment.